असलामु अलाइकुम गुड मॉर्णिंग चिल्डरन तो हम यहां तक का हमने किया था लास्ट लिसन में तो अब हम आगे करेंगे देखो डैमोंस्ट्रेटिव एडजिक्टिव ग्रामल लेंड में चैप्टर नंबर 7 इसमें हमने प्रोनाउंस देखे अब हम देखेंगे डैम घ्रेटिव वह डैमोंस्ट्रेटिव प्रोनाउंस थे और यह एड्जिक्टिव में भी यूज होते है तो देखो डैमोंस्ट्रेटिव एडजिक्टिव अर प्लैस्ट बेफोर नाउन और नायून ग्रूप मतलब कोई नाम या कोई नाम का ग्रूप हो उसमें भी हम this or that मतलब उसको हम क्या बोलेंगे demonstrative adjective तो देखो example this is box is heavy this box is heavy मतलब यह नाम यह कोई वो आगया proper जिसके box है तो आगया तो this box is heavy वैसे ही यहाँ पर these boxes are इसकी जगा पर क्या आएगा क्योंकि यह एक से ज़्यादा boxes की बात कि तो are heavy की जगा पर क्या लिखा है empty तो these boxes are empty ओके वैसे ही नीचे का देखो that girls is my sister तो यहाँ पर girl है और इसकी sister बताएक जैसे की नाम दिया हुआ तो इसमें हमने क्या लिखा that हर एक नाउन के आगे हमने these या that लिखा है तो वैसे ही those girls are my friend मतलब यह girl girls है तो those आ गया क्योंकि हमने आगे लेशन में देखा था कि यह plural में भी add होता है तो girls में क्या होगा those are my friend ओके क्योंकि यह pronounce यह adjective है इसलिए तो इसका example देखेंगे now next देखो apple are right तो इसमें क्या है apples are right क्योंकि यह apple के पास खड़ी हो और एक से ज्यादा है तो these apples are right okay वैसे ही second tea is hot तो हम किसके साथ add करेंगे यह दूर खड़ाए देखो tea is hot और एक से ज्यादा भी नहीं है तो इसमें क्या लिखेंगे tea is hot that tea is hot ओके फिर इसमें क्या है clothes are dirty तो क्या है इसमें क्या आएगा clothes एक से ज्यादा clothes की बात की है तो और यह पास भी खड़ी है तो इसमें हम क्या करेंगे these clothes are dirty फिर देखो boy is my neighbor यह दूर खड़े है और लड़का एक ही है तो हम इसमें भी क्या लिखेंगे that boy is my neighbor जैसे ही chairs are in the garden यह chairs है और दूर भी खड़ी है तो chairs की बात की है तो those chairs are in the garden समझ में आया तो देखो pillow is very soft यह pillow के पास खड़ा है और pillow एक ही है तो इसमें क्या आएगा these pillow is very soft body is hurt वो बढ़ के पास भी है और यह plural नहीं है तो इसमें क्या आएगा these board is hurt ओके समझ में आया इतना नाव नेक्स देखो complete this sentence with the demonstrative adjective अब हमें जो नावन देखा था adjective एडजेक्टिव देखा था यह एडजेक्टिव बोलते इसको उसके आगे हमें these या that लगाना है चलो तो first देखते है these skirt is pretty यह pass है इसलिए these और यह दूर है इसलिए that ओके समझ में आया इतना फिर देखो blank boys are very noisy तो यह क्या है फॉस्ट में देखो क्या आएगा इसमें that sorry those आएगा क्यूं क्यूंकि यह दूर खड़ है those boys are very noisy और blank boys are quiet तो इसमें क्या आएगा these these boys are quiet okay are blank apples sweet तो यह दूर है तो इसमें क्या आया are those blank apples in the basket are not sweet तो इसमें क्या आएगा these क्यूं क्यूंकि यह pass b है इसलिए भी देखो इसमें is blank pen yours मतलब यह pen के पास खड़ा है या दूर खड़ा है तो इसमें क्या आएगा pass खड़ा है तो इसमें क्या आएगा is this pen yours blank one is priyas क्या है यह वह दूर तो इसमें क्या आएगा that क्यूंकि यह चीज दूर है और एकी पैन की बात की है वैसे ही यहाँ पर blank cow gives milk मतलब यह पास कड़ा है यह दूर खरा है cow gives milk मतलब एकी cow है तो इसमें क्या आएगा this cow gives milk blank ox work in the field इसमें क्या आएगा that क्यूंकि यह दूर है that ox works in the field सही यहाँ पर blank flowers are red एक से ज्यादा flower है तो यहाँ पर हम क्या लेंगे this और पास भी खड़ा है तो these flowers are red blank flowers are yellow यह दूर हो गया है तो हम इसमें क्या लेंगे those क्यूंकि यह दूर है इसलिए ओके समझ में आया बच्चा तो देखो अब हमें इसमें underline करना है रतन और अर्वीन आर देखो underline the demonstrated in this passage तो देखो हमें यह passage पढ़ते हैं उसमें हमें demonstrated those that जो है वो हमें जो adjective के पहले हुआ है उस पर हमें underline करना है तो देखो रतन और अर्वीन आर अर्वीन आर अन देर वे to school suddenly रतन है जो हमें आइडिया he says let us go and look at that जैसे कि इस पर की है that empty house near the jungle अर्वीन सेज does this treat तो इसमें क्या आएगा this क्योंकि यह adjective के पहले है go there रतन सेज no we have to take that road come with me soon the they see strange looking house Arvind asks is it that house Ratan notes look at those इसमे क्या आया दोस twisted creepers all around the house says Arvind Ratan says look at that gate is open let us go inside suddenly they hear strange sound coming from inside the house they run back to the gate in fright Arvind said look at that okay तो इसमें भी हो गया यह हमारा यह हमें समझ में आ गया इतना हमें करना है तो इसमें कौनसे कौनसे है 1, 2, 3, 4, and 5 ओके यह हमें नहीं लेना है window the window the window with those dirty देखो इसमें भी those आ गया those dirty curtains I think I see something suddenly a big bat flies out the window the children look at each other and begin to laugh तो देखो इसमें adjective कौनसे कौनसे है demonstrate 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 यह 7 adjective है जो हमें underline करना है paste picture of your देखो इसमें क्या करना है exercise paste the picture of your family in the box मतलब आपकी family का photo यहाँ पर रखना है now talk about the people and the thing in the picture मतलब जो चीज जो वोग लोग कर रहे है उसके बारे में तुमें हमें these, that और दोस के बारे में यहाँ पर एक लिख के बेजना है ओके देखो यह रहा this is my sister की गी that is my picture on the wall वैसे हमें तुमको ऐसा एक picture यहाँ पर लगा कर रखना है और यहाँ पर question this से और दोस से करके लिखना है ओके बेचो आज का हमारा यहाँ तक का हुआ अब हम आगे पढ़ेंगे यह chapter number 7 semester 1 में यह last chapter था यह यहाँ पर खतम होता है के मेता अलाफीस